हेलो व्यूअर्स, आशा करती हूँ आप लोग ठीक हैं। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा और अपने पौधों का भी ख्याल रखिएगा। मैं आप सभी को शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। आप लोग मुझे देखते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हैं। जैसे भी मैं अपलोड करती हूँ साथ साथ मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं वीडियो को देखते हैं। मुझे मुझे अच्छा लगता है आप लोग मुझे देख रहे हैं, मेरे चैनल को आगे बढ़ा रहे हैं और आप ही लोगों के वजह से मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। मैं आगे और भी बहुत ज़्यादा बहुत सारा वीडियोस लाऊँगी।
वीडियो किसी पर्टिकुलर प्लांट से रिलेटेड नहीं है, ये एक्चुअली किसी के क्वेरी के लिए मैंने ये वीडियो तैयार किया है। और ये देखिए मेरा एक पौधा जो है मैंने लगाया था गमले में, अभी ये पौधा बन गया पेड़ और ये बहुत हेल्दी है, रोज़ फ्लावरिंग होती है। और जब हम लोग लगाते हैं ज़मीन में तो हम लोग कभी पानी भी नहीं डालते हैं और सालों साल ये ऐसे ही रहता है। लेकिन इश्यूज़ जो है गमले में आते हैं क्योंकि हम लोग बड़े-बड़े पौधों को हम लोग छोटे से कंजस्टेड एक गमले में उसको एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं, तो इसी से सारे इश्यूज़ आते हैं और टाइम टू टाइम हमें उनको ठीक करना होता है। तो आइए चलिए देखते हैं।
ये एक गुड़हल का पौधा है और देखिए ये गमला मेरा बिल्कुल साइज़ में सही है, बड़ा है, लेकिन इसका ROOTS बाहर की तरफ आ गया है। और ROOTS जब बाहर की तरफ आ जाए तो आप समझ लीजिएगा कि ये अंदर की तरफ इसको बहुत ज़्यादा कंजस्टेड फील हो रही है, इसी वजह से ये ऊपर की तरफ आ गया और बहुत ज़्यादा ROOTS अंदर की तरफ जो है फैल गया है, इसीलिए इसको थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग रहा है, तभी ये ऊपर की तरफ आ गया। ROOTS में ही सारा फंक्शन होता है, ROOTS के ज़रिए ही जो है पत्तों पर पानी जाते हैं, तो इन्हें इस तरह से डायरेक्ट सनलाइट नहीं लगना चाहिए, वो मिट्टी के अंदर ही रहे तो सही होगा। ऐसे प्रॉब्लम आने के बाद फूलों में फ्लावरिंग हो रही है। मेरा ये एक हाइब्रिड क्वालिटी का है, इसमें फ्लावरिंग होते रहता है और इसमें बड्स भी है। ये देखिए इसमें एवरीडे इसमें फ्लावरिंग होती है और इसका बहुत बड़ा है साइज़, एट इंच का आता है ये, लेकिन अभी ये because ROOTS बाहर आ गए हैं तो इसमें इसमें फ्लावरिंग का साइज़ देखिए ये ऑलमोस्ट ओनली फोर इंच का है, अदरवाइज़ ये एट इंच का फ्लावर होता है। बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत लगता है जब बहुत बड़े साइज़ का खिलता है तो। लेकिन मुझे ये सही करना पड़ेगा, ROOTS को मुझे कुछ करना पड़ेगा। और ये सिर्फ इस वाले प्लांट के लिए नहीं, और भी कई सारे प्लांट्स में ऐसा प्रॉब्लम होता है। जैसे कि ये एक क्रोटोन प्लांट है, उसका ROOTS बाहर की तरफ है, आप देखिए। ये किलोरिया यानी कि अपराजिता, इसका भी ROOTS बाहर की तरफ आ गया है। ये एक और गुड़हल का पौधा है, इसका भी ROOTS बाहर की तरफ आ गया है।
इसी चीज़ को कैसे ठीक करते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगी। सबसे पहले मुझे जो है इस पौधे को बाहर निकालना पड़ेगा और बहुत ही ज़्यादा केयरफुली करना है ताकि मेरे फूलों को कोई तकलीफ़ ना हो और कोई भी बड्स टूटे नहीं। बहुत सारे इसमें बड्स हैं, मुझे इसको बहुत केयरफुली करना पड़ेगा। आप लोग बहुत ही केयरफुली इसको मैं पूरा खोल के देखूंगी ROOTS कितना फैला हुआ है और क्यों ऐसे बाहर आ गया है। ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा मोटे-मोटे ROOTS बहुत बड़े हो गए हैं और इसी के प्रेशर के वजह से ये बाहर की तरफ आ गया है। और इसी को मैं क्या करूँगी, ROOTS को मैं काट दूँगी, या आप तोड़ दीजिए या आप काट दीजिए ताकि ऊपर की तरफ ये फिर से प्रेशर नहीं डाले। ये देखिए, इसमें एक ड्रेनेज होल है और हर गमले में आपको ऐसा ड्रेनेज होल रखना होगा और उसको किसी भी चीज़ से टेम्परेरीली इसको जो है ब्लॉक करती हूँ। उसके बाद इसके ऊपर मैं मिट्टी डालूंगी, फिर मैं इस पौधे को वापस डाल दूँगी। ये मैंने बिल्कुल देखिए ROOTS मैंने काट दिया और अब मैं इसको वापस इसी गमले पे रख दूँगी।
और इसी तरीके से मैंने अपने चारों गमलों को ठीक कर लिया है। आप देख रहे हैं अभी ROOTS अंदर की तरफ है, अभी ये VISIBLE नहीं है। आप अच्छी तरीके से पानी भी डाल दिया मैंने, और फिर भी बीच-बीच में आप अपने मिट्टी की गुड़ाई किया कीजिएगा ताकि पानी अंदर तक जाए। और फिर भी, उम, इस वीडियो से आपको अगर कोई क्वेरीज है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फ़ोन भी करके पूछ सकते हैं, मैं तुरंत ही आपको जवाब दूंगी और हो सके तो मैं इन डिटेल वीडियो बना के आपको समझाने की कोशिश करूंगी। Stay connected with my channel. I will be back very soon with a different video, with a different plant and with a different solution. Thank you so much.